अच्छा जी बोर्ड मास्रूल अब बोर्ड मास्रूल की मजीद इग्जांपल सॉल्फ करते हैं सवाल देखते हैं सवाल क्या है कि 2 upon 3 minus 3 upon 4 multiply by 1 8 यह एक parenthesis में है और 2 3rd minus 3 4th पे एक बार बेवन लिए इसी तब यह divide हो रहा है थोड़ा सा आपको लग रहा होगा प्लस है लेकिन यह divide है 2 3rd minus 3 4th plus 5 opponent और इस पे भी एक win column या बार बना हुआ है अब देखे हमने rule क्या पढ़ाता है कि inner most bracket का हम पहले solve करेंगे अब इस case में यह दो अलग अलग सवाल लग रहे हैंगे अलग bracket है और यह इसके बाहर है इसके अंदर नहीं है लेकिन इन दोनों bracket के अंदर एक एक बार bracket भी है इसका मतलब क्या हुआ हुआ कि सबसे पहले हम इन बार brackets को solve करेंगे पहले यह वाली solve कर लेते हैं और हम साथ साथ भी solve कर सकते हैं इस बार वाले को और इस बार को two third minus three fourth इस पे बार लगी भी है अब three और four जो है इनका हमने LCM लेना है three और four का LCM क्या आएगा देखें यह three के table में फोन नहीं आता four के table में three नहीं आता और यह दोनों किसी और number के table में भी नहीं आते हैं लहाजा होगा क्या कि हम इन दोनों को multiply करते हैं three को four से multiply करते हैं यहीं इसका LCM होगा यहने के 12 तब इसको भी 12 बनाए three को, इस four को भी 12 बनाए ठीक है तो अब three को 12 कैसे बनाएंगे three को four से multiply करते है यहां भी यह बार बनी भी है 3 4th प्लस 5 8 अब देखें इसको मैंने पहले solve करना है तो अब 4 और 8 का LCM लेना पड़ेगा 4 को 8 बनाओ 8 आएका LCM 4 तूज़ा 8 3 तूज़ा 6 अब नेक्स चैप मैं देखते हैं क्या बन गया यह बन गया 8 अपॉन 12 माइनस 9 अपॉन 12 multiply by 1 अपॉन 8 यह हम बार लगा के रखेंगे क्योंके अभी इसको solve करना है 2 थर्ड माइनस यह 6 अपॉन 8 प्लस 5 अपॉन 8 बार लगा के रखें अच्छा जी अब देखें देनॉमिनेटर सेम है तो उपर वाले नमबर as it is लिखेंगे यह यह 8 माइनस 9 अब बार लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंके यह एक सिंगल फ्रेक्शन बन गया यहां क्या है देनॉमिनेटर 8 है उपर यह 8 अपॉन 12 यह 6 प्लस 5 8 माइनस 9 क्या होता है 9 बड़ा है नमेरिकल वैलियू ज्यादा है तो 8 में से 9 माइनस करेंगे तो यह जाएगा माइनस 1 अपॉन 12 multiply by 1 अपॉन 8 2 थर्ड माइनस 6 प्लस 5 क्या होता है 11 11 अपॉन 8 अब जनावे वाला क्या करेंगे कि यह तो multiply हो रहा है तो multiply कर देंगे 1 1s are 1 12 अपॉन 7 तो यह जाएगा माइनस 1 अपॉन 7 तो अब रैकेट लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि यह सिंगल वैलियू बन गई है divided by अब यहां देखते हैं यहां क्या हो रहा है यह हम इसको ऐसा करते हैं रफ वर्क में solve कर लेते हैं अब देखें 3 और 8 का LCM लेना पड़ेगा 3 के टेबल में 8 नहीं आता 8 के टेबल में 3 नहीं आता और दोनों किसी और नमबर के टेबल में नहीं आते लहाजा इनका LCM जो है वो इनका product होगा यहने 3 8s are 24 तो इसको भी 24 बनाए यहने 3 को 8 से multiply कर दे यह हो जाएगा 33 upon 24 अब देखें 24 सेम हो गया 16 माइनस 33 16 माइनस 33 यहने 33 में से 16 माइनस कर दे क्या जाएगा 17 लेकिन चूँके 33 की numerical value जाद है लहाजा इसका sign लगेगा नेगेटिव 17 upon 24 इसका जवाब आएगा माइनस 17 upon 24 यह माइनस इसलिए मैं यह ब्रैकिट लगा रहा हूँ चलें यह भी लगा लेते हैं अब क्या होगा माइनस 1 upon 72 को मैंने डिवाइट करना है माइनस 17 upon 24 से तो इस डिवाइट के sign को multiple line में चेंज करेंगे तो अगला वाला जो number है वो क्या हो जाएगा वो reciprocal हो जाएगा 24 upon 17 अब ज़र देखें कि 72 और 24 कैंसल होता है किसी एक table में दोनो even numbers हैं दोनो 2 के table में कैंसल होता है तो 2 से कैंसल कर दीज़े 2, 3 is a 6 1 इदर आजाएगा 2, 6 is a 12 2, 12 is a 24 अभी भी यह कैंसल होते हैं 12 से होज़ कर दो अब क्या करेंगे अब यहाँ पर तो आगया यह माइनस 1 upon 3 और यह बन गया माइनस 1 upon 17 निमरेटर निमरेटर से मल्टिप्ला होंगे देनामिनेटर देनामिनेटर से मल्टिप्ला होंगे 1, 1 जावन 3, 17 जा 51 अब देखें यह भी नेगेटिव है और यह भी नेगेटिव है एक रूल याद कर लें जब सेम साइन दो डिजिट्स हों दो फ्रैक्शन हों या दो नंबर हों और दोनों के साइन सेम हो और वो मल्टिप्ला हो तो रिजल्ट हमेशा पॉजिटिव आता है यानि प्लस होगा तो इसका मतलब यह नेगेटिव टाइम नेगेटिव यह पॉजिटिव रिजल्ट आएगा वन माइनस नहीं आएगा बलके प्लस वन अपॉन फिफ्टी वन आएगा बॉर्ड मास रूल के मजीद सवाल सॉल्फ करते हैं इस सवाल में आप देखें कि आपको जो है वो मल्टिप्लिकेशन भी नजर आ रही है सब्ट्रैक्शन भी है और इस ब्रैकेट में देखें सब्ट्रैक्शन और दिविजिएन अब सवाल यह है कि हमने इनको सॉल्फ करना है इसको और पहले हम बोर्ड मास रूल किया है कि पहले ब्रैकेट सॉल्फ करेंगे तो अब देखें एक ब्रैकेट यह है और एक ब्रैकेट यह है लहाजा हम यह दोनों ब्रैकेट को अलग-अलग सॉल्फ करेंगे अब ब्रैकेट के अंदर जब आप देखें dmas, dimass rule लगाएंगे, यानि कि अब देखेंगे कि इसके अंदर division multiplication पहले करेंगे, फिर addition subtraction करेंगे, तो देखें, यहाँ पर multiplication है और subtraction, तो पहले multiplication करेंगे, फिर subtraction, इधर देखें, इधर क्या है, division है, और फिर subtraction है, तो यहाँ पहले division करेंगे, फिर subtraction करेंगे, तो इनको हम simultaneously यहनि साथ-साथ solve कर सकते हैं पहला काम तो यह करने हैं कि तमाम fraction को improper में convert कर दें तो इसको improper में convert करेंगे 2, 3 is 6, plus 1, 7 upon 2 multiply by 3, 5 is 15, plus 1, 16 16 upon 3, minus 5, 10 is 50, plus 2 52 upon 5 multiply, 8, 3 is 24, plus 1 125 upon 8 minus 2, 6 is 12, plus 1 13 upon 2 divided by 6, 2 is 12, plus 1 13 upon अब आपने पहले multiply करना हैं इन दो को इन दो को multiply करना है तो क्या यह cancel out हो रहा है को इसमें से 7 और 3 एक टेबल में आते हैं, नहीं आते 2 और 16 आते हैं, विल्कुल आते हैं इनको simplify करें 2, 1s are 2, 2, 8s are 16 अच्छा, यहां पर हम simply, यहां directly हम क्या कर सकते थे हैं, हम इसको improper में convert कर रहे थे तो अगर मैं जो है, वो इस division sign को multiply में convert कर दूँ इस division sign को तो यह revert हो जाएगा यह pullet हो जाएगा, इसका reciprocal बन जाएगा, ठीक है तो challenge को यहां कर लेते हैं एक step और बढ़ा लेते हैं यह हमारे पास आजाएगा, 7, 8s are 56, 1, 3 is a 3 56 upon 3 minus 52 upon 5 अभी यह bracket में भी single value नहीं आई है, एक single fraction नहीं आएगा, लहाज़ भी bracket खाएगा multiply 25 upon 8 minus 13 over 2 अभी इसको multiply में चेंज करेंगे तो यह 6 upon 13 हो जाएगा अब देखें कोई cancel हो रहा है तो हम क्या करेंगे इसको cancel out करेंगे और सही लवज इस्तमाल करूँ तो इसको हम जो है वो simplify करेंगे fraction को, 2, 1s are 2 2, 3s are 6 13, 1s are 13 13, 1s are 13 अब numerator, numerator से जैने का 1, 3 से multiply होगा और 1, 1 से multiply होगा यह बन जाएगा 3 upon 1 25 upon 8 as it is लिख दिए हमने multiply और यह जो है आपका 56 upon 3 minus 52 upon 5 अब देखें जी, अब यह दोनों fractions है एक fraction यह है, एक fraction यह है अब हमने क्या करना है कि इसको solve करना है इसको solve करना है तब हम यहाँ पर LCM लेना पड़ेगा, 3 और 5 का LCM क्या आएगा एक दूसरे के table में नहीं आते है ना दोनों किसी और number के table में आते है simply इनको multiply करें वही आपका LCM होगा, यानि 3, 5 से 15 अब इन दोनों fraction को आपने क्या बनाना है, 15 बनाना है किस से multiply करूँगा, 3 को किस से multiply करूँगा 5 से, यह बन जाएगा 15 इसी तरह 56 को भी 5 से multiply करना हा 5 से multiply करंऊ इसी तरह 52 को भी 3 से multiply करना हा यहां पर भी कर लेते हैं साथ-साथ 8 और 1 तो 8 और 1 का LCM 8 आएगा इस 1 को 8 से multiply करें तो यह 8 बन जाए एथरी को भी 8 से multiply करना पटएगा 56 को 5 से multiply करना है 56 x 5 5 6 the 30, 0 3 carry हो गया 5 5 25 पर 3 28 280 तो यह बन जाएगा 280 अपन 5 माइनस 52 को 3 से multiply जा रहा है इनको लेते हैं 52 ताइमस 3 3 2 6 3 5 15 156 156 अपन 15 यह भी 15 मनेगा multiply 25 अपन 8 माइनस 3 8 24 1 8 24 अच्छा जी अब देखें 15 इसका LCM आया था ओपर वाले number as it is हम माइनस करेंगे 280 माइनस 156 multiply 25 माइनस 24 280 में से 156 माइनस कीजिए 124 124 अपन 15 multiply 24 5 माइनस 24 1 1 अपन 8 अब देखें मैंने brackets नहीं लगा है क्योंकि अब यह simplify single एक fraction बन गया है अब हम नहीं देखना है क्या 124 और 8 किशी एक table में आते हैं यह दोनों 2 के table में भी आते हैं और यह दोनों 4 के table में भी आते हैं आपको याद है अगर मैंने आपको एक process बताया था कि अगर जो है वो number को half करें और वो even हो तो वो 4 के table में आता है 124 का half करें हम 24 का half होता है 12 और 100 का half होता है 50 50 और 12 होता है 62 आ रहा है ना even number तो यह 4 से भी divide हो जाएगा तो यह दोनों 4 से divide हो जाएगे 4 से हम इसको simplify करते हैं 4 2s are 8 4 3s are 12 4 1s are 4 अब देखें 31 आ गया यह 2 है अब बजीड cancel नहीं होता ज्यादा numerator numerator से multiply दिनामिनेटर मुल्टिप्लाइब दिनामिनेटर 31 1s are 31 15 2s are 30 इंप्रोंपर है mix में change कीजे 31 31 बच गया है 1 whole 1 over 30 चला हम अगला सवाल देखते हैं अच्छा जी अब यह decimal का question है वही process अपनाएंगे वही काम हमने करना है सबसे inner most bracket को पहले solve करना है इनर most bracket जो है वह यह parenthesis है जिसके अंदर के लिखा है 22.5 minus 1.5 plus 3.5 अब इस bracket को पहले solve करना है अपने तब आप देखें इसमें addition और subtraction है तो क्या भूला गया अगर सिर्फ addition subtraction है बाकी को आप भूल जाएं सिर्फ इस bracket के अंदर देखें सबसे inner most bracket है सबसे पहले solve करेंगे तो अब क्या है कि हम left to right काम करेंगे ने 2.5 minus 1.5 इसार ही solve करेंगे 2.5 minus 1.5 तो 5 में दे 5 गया 0, point के नीचे point लिखेंगे और 2 minus 1, 1 तो यह जवाब आगया 1 और इसमें क्या add कर देंगे 3.5 तो इसमें 3.5 add कर देंगे 0 plus 5, 5, point के नीचे point आगया decimal point 3 plus 1, 4 तो यह आगया 4.5 तो इस bracket के जगा मैं लिख देता हूं 4.5 तो देखें, parenthesis तो हो गया खतम, braces square bracket यह parenthesis यह खतम हो गया, तो multiply का sign है, फिर 1.5 है इससे पहले, अब हम क्या करेंगे, अब देखें, यह bracket यह square bracket और उसके अंदर का है braces, तो अब इसकी बारी है, braces को solve करने की, क्या लिखा वाए 1.5 multiply वाए 4.5, तो वो 4.5 यहां लिखा यही 1.5 लिखके इसको multiply कर लो, multiplication का rule क्या है, decimal का, कि हम decimal point को for the time being यहने वक्ती तोर पर ignore करते थे, अब यह ऐसे ही है, जैसे 45 multiply by 15, इसको multiply कर लो है, जवाब आगा 675, यह मैंने एक line में जो multiplication की है, यह mental math technique है, अगर आप भी यह technique सीखना चाहते हैं, तो आप mental math technique वाली video देख है कि यह हमारा पहला number है, यह कितने decimal places पर है, यह decimal के पर कितने digit है, एक digit है, यह किलाएगा one decimal place, और यह भी one decimal place, तो हमारा जो जवाब होना चाहिए, वो जवाब होना चाहिए two decimal place पर, यह इन दोनों को जमा करता है, one plus one two होता है, तो हमारा जवाब two decimal place पर होना चाहिए, two decimal place अब हमारा square bracket solve होगा 0.35 plus 6.75 6.75 लिखावा है नहीं पर 0.35 इसमें add कर देता हूँ 5 plus 5 10 जो 0 लिखेंगे 1 carry हो जाएगा 7 plus 3 10 plus 1 11 11 का 1 लिखेंगे 1 यहाँ carry हो जाएगा decimal point के नीचे decimal point आएगा एक line में होना चाहिए यह ख्याल लखना है 6 plus 1 7 तो यह जाएगा 7.10 अब इस bracket का भी काम खतम हो गया क्योंकि यह solve हो गया 7.45 minus 7.10 7.45 इसमें से मैं मैं माइनस करना है 7.10 5 में से 0 माइनस करेंगे 5 4 में से 1 माइनस कीजे 3 7 में से 7 माइनस कीजे 0 7.45 बढ़ा है 7.10 चोटा तो हमारा answer positive आएगा जाएगा 0.35